मैं इस समय जहां खड़ा हूँ, यह तीसरी चत है, यह मेरा ध्यान मंदिर है, Meditation Place, इसकी पहली चत, दूसरी चत, और उसके बाद यह तीसरी चत, इस चत का नाम मैंने रखा है स्वर्ग सोपान, यहां पर बैठकर मैं अंतरिक्ष्ट को देखता हूँ, घंटों इस चत के उपर लेट गए और आकाश को देखते रहे, अब जो जीवन से खो गया है संसार के लोगों का, वो है आकाश को देखना, आकाश हम नहीं देखते हैं, हम सिर्फ अब चते हैं, सीमेंट के जिनके करते हैं, तो आकाश का दर्शन करना एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आकाश से जो दिव्य शक्तियां उतरती हैं, वो मनुष्य की आँखों के माध्यम से उसके शरीर में प्रवेश करती हैं, इस बात को लोग जानते ने, महसूस नहीं करते, क्योंकि मैं तो रहा हूँ हिमाले के उन योगियों के साथ, जिन्नों ने ये बात सिखाई, कि कुछ नहीं करो, बस लेट जाओ, पढ़ जाओ छट के उपर, या खुले आकाश के नीचे, और लगातार आकाश को निहारते रहो, और ये निहारना रात को और भी खुबसूरत हो जाता है, फुल मून मेडिटेशन इधर हम करते हैं, रात को, दस बजे बैठके, और जिदर जिदर चान जाता रहा, उसके साथ घूमते रहते हैं, और करीबन चार-पांच घंटे ही ध्यान चलता है, निरंतर चंदरमा को देखने का, और चंदरमा में जो सोम का तत्व है, उसकी प्र आकर्तिक शक्तियां और चकित्सा हैं, जिनको यदि हम जीवन में अपनाएं, तो आप आएंगे कि कुछ भीतर, कुछ बढ़ा है, और ऐसा बढ़ा है जो दिव्वे है, आप देखें आकाश को उतारे निकले हुए हो, आप देखते रहें, देखते रहें, देखते रहें, और देखते देखते आपको लगेगा, कि आप कहीं अंतरिक्ष के अंदर खोने लगे हैं, विलीन होने लगे हैं, लीन होने लगे हैं, तो इस अंतरिक्ष के गहराई में गोता मारने के लिए, यह बहुत आवश्यक है, कि हम करीबन दो धाई घंटे का समय निकालें, और जाकर और शरीर जो हमारा जिस उर्जा से चलता है उस उर्जा के साथ जुड़कर आपको एक जीने का नया आयाम देंगी, कुछ खिलाव होगा भीतर, तो केवल घरों के अंदर सिमट कर मत रह जाएए, अपनी छटों पर आईए, कुछ लोग कहते हैं, हमारे पस छट नहीं है कोई बात नहीं, खुला आस्मान तो है, आप पार्क में चले जाएए, अभी इस प्रैक्टिकल को करें, घर से एक चादर ले जाएं, और किसी भी बागीचे में जाकर लेट जाएं, चादर बिचा कर आस्मान की और लेटे रहें, अपना दोपैर का भोजन भी वहीं ले जा पर कोशिश करें उसमें व्यर्स की बातचीत ना करें, बातचीत करें ही ना, और चुप चाप, पूरा परिवार अगर हो, तो वह वहां लेट जाए, और ऐसा करना कोई मुश्किल नहीं है, आप कर सकते हैं, मुश्किल बस इसे ठान लेना है, आपको लोगे का हजार काम आता है कि जो भी ऐसा करेगा, वो अपने भीतर कुछ गहरी शक्तियों को प्राप्त करेगा, तो करके देखें और फिर इसका आनन्द लें झाल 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 झाल